हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसी sweets की रेसिपी लेके आई हूँ जो खाने में जितनी टेस्टी है उससे कहीं ज़्यादा ये हेल्दी है और बिल्कुल एक चम्मच घी में 10 मिनट में बनकर ये रेडी हो जाती हैं। बिना चीनी के, बिना चाशनी के और बिना मावा के आज ये sweets हम रेडी करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ डेढ़ कटोरी गोल्डन वाले तिल लिए हैं, आप वाइट तिल भी ले सकते हैं। चार से पाँच मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर इन्हें ड्राई रोस्ट करेंगे और ड्राई रोस्ट हो जाने के बाद इन्हें एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि ये ठंडे हो जाएँ। ठंडे होने के बाद इन्हें मिक्सर ग्राइंडर जार में डालेंगे। अब मैंने यहाँ आधी कटोरी से ऊपर थोड़ा सा गुड़ लिया है और ये कंप्लीट एक कटोरी नहीं है। अब यहाँ यहाँ तीन चम्मच मैंने मिल्क पाउडर लिया है। मिल्क पाउडर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस मिठाई में, तो मिल्क पाउडर ज़रूर डालिएगा। और इसका एक दरदरा सा पेस्ट हम रेडी कर लेते हैं। ये देखिए हमने अच्छे से पीस लिया है, थोड़ा दरदरा ही रखा है। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें एक टेबल स्पून मैंने देसी घी डाला है और साथ ही इसमें जो मिक्सचर हमने बनाया था वो डाल देंगे और इसे हम लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट तक ही भूनेंगे। तीन से चार मिनट के बाद जो हमारा गुड़ है वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। ये देखिए यहाँ हम गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर देंगे। और मैंने यहाँ एक केक टिन लिया है जिसे नीचे से थोड़ा ग्रीस कर लिया है और सारा जो मिक्सचर है वो केक टिन में हम डाल देंगे। केक टिन में डालने के बाद इसको हम स्पेक्टुला से अच्छे से सेट कर लेंगे, लेवल बना लेंगे। आप एक स्पून की सहायता से भी ऐसे थोड़ा सा प्रेस करके इसका लेवल बना सकते हैं। और इसको लेवल बनाने के बाद ऊपर से मैं जो वाइट तिल आते हैं, थोड़ा डेकोरेशन के लिए ऊपर से वाइट तिल डाल रही हूँ और इसे हम लगभग एक घंटे के लिए नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर रख देंगे। एक घंटा हो चुका है हमारा और ये देखिए बहुत ही अच्छी sweets हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। पिस्ताज से मैं थोड़ा डेकोरेट करूँगी, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। और ये देखिए मैंने बिल्कुल पिज़्ज़ा की तरह इसके पीसीज में इसे कट कर लिया है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा सबको पसंद आने वाली sweets है। और अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा and also press the bell icon. Thank you so much for watching.